नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel पर। दोस्तों, मेरा नाम है पृथ्वीराज और आप देख रहे हैं simple Ayurveda. दोस्तों, आजकल आपने देखा होगा कि एक बिजनेस है जो बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग पे है, बहुत ज़्यादा उस पर वीडियो आ रहे हैं, बहुत लोग उस बिजनेस को कर रहे हैं और बहुत पैसा भी कमा रहे हैं। ऐसा मैं नहीं कहता, ये यूट्यूब पर जो वीडियो पड़े हुए हैं, आगे मैं आपको दिखाता हूँ, वो सभी लोग कहते हैं कि आप ये बिजनेस कर लो और रातों रात मालामाल हो जाओगे, एक महीने में आप मशीन के पैसे पूरे कर लोगे। बिजनेस है दोस्तों paper cup का। आपने कभी चौराहे, कोई नुक्कड़ पे, कोई शादी, कोई पार्टी में कभी कॉफ़ी पी होगी या चाय पी होगी, एक पेपर का कप आता है कॉफ़ी का, उसके अंदर हमें वो चाय कॉफ़ी दी जाती है और उसी का ये बिजनेस है। बिकता बहुत है, डिमांड बहुत है, कितना भी बना लो आप इसका, इसकी डिमांड है वो पूरी नहीं कर सकते। ऐसा मैं नहीं कहता, यूट्यूब पे जो वीडियो पड़े हुए हैं, बिजनेस आइडिया के जो चैनल हैं और जो बड़े-बड़े चैनल हैं, वो लोग ये चीज़, सारी चीज़ें आपको बताते हैं। मैंने भी वो वीडियो, बहुत वीडियो मैंने देखे, कम से कम मैंने 30 से 40 वीडियो मैं एक हफ्ते से देख रहा हूँ और फाइनली एक मैंने निष्कर्ष निकाला है इस बिजनेस का कि वाकई में इसमें क्या प्रॉफिट है और क्या इससे करोड़पति बना जा सकता है। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम थोड़े से उस यूट्यूब वाले वीडियो पे नज़र डाल लेते हैं। तो पहले हम देखते हैं कि यूट्यूब पे हमें लोग क्या बताते हैं। आप एक बार ये वीडियो, यूट्यूब के जो वीडियो हैं वो चेक कीजिए, कितने यूट्यूब पे वीडियो पड़े हुए हैं। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि आपने थंबनेल सभी के देख लिए होंगे। सभी लोग यहाँ बहुत कमाई बता रहे हैं, वाकई में इस बिजनेस के अंदर बहुत बड़ी कमाई है दोस्तों। अब बात स्टार्ट करते हैं कि इस बिजनेस को करने के लिए हमें क्या चाहिए, कितना प्रॉफिट है, कितनी लागत है, रॉ मटेरियल कहाँ मिलेगा, कितना स्टॉक हमें रखना है और इसकी मार्केट कहाँ होगी और कैसे करनी है। दोस्तों, अगर आप paper cup का बिजनेस कर स्टार्ट करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए एक बहुत ही फ़ायदेमंद वीडियो होने वाला है। आप पैसा कमा सकते हैं, पैसा बचा सकते हैं। अगर आपने ये वीडियो बीच में छोड़ दिया तो आपको घाटा ही घाटा होने वाला है। अगर आप बिगनर हैं या paper cup का काम पहले से कर रहे हैं या करने की सोच रहे हैं तो ये वीडियो आप कंप्लीट देख लीजिए। अदरवाइज अगर कोई और ये वीडियो देख रहा है किसी बिजनेस से रिलेटेड तो वो ये वीडियो यहीं पर छोड़ सकता है। ये सिर्फ उन्हीं के लिए जो paper cup और पेपर प्लेट का बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं या कर चुके हैं या करने वाले हैं या जिन्होंने अभी मशीन के लिए एडवांस में पेमेंट दे रखा है, मशीन बुक करवा रखी है। तो दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर हमें क्या चाहिए, 500 स्क्वायर फुट का एरिया चाहिए। उसके बाद में हमें क्या चाहिए, थ्री फेस का कनेक्शन चाहिए बिजली का।
नंबर तीन, हमें यहाँ पर चाहिए जीएसटी नंबर। नंबर चार, अब हमें जाना होगा मशीन वाले के पास। तो दोस्तों यहाँ पर जो मशीन है वो सभी यूट्यूबर और सभी कंपनियाँ बोलती है कि हमारी इस मशीन पाँच लाख रुपए से साढ़े पाँच लाख रुपए में स्टार्ट हो जाती है। नहीं होती दोस्तों। आप जब मशीन लेने जाओगे, आप उनसे एक बार फ़ोन पे बात करोगे तो वो आपको जैसे तैसे करके अपनी फैक्ट्री में बुला लेंगे। और दोस्तों यहाँ पर जितने भी वीडियो यूट्यूब पे पड़े हैं ना, जो आपने अभी वीडियो पीछे देखे हैं, टोटल स्पॉन्सर्ड वीडियो है, सभी ने पैसे लेकर वीडियो बनाए हैं। किसी ने उसका ओरिजिनल चीज़ है वो किसी ने उस वीडियो के अंदर नहीं दिखाई है। अब वो बंदे क्या करते हैं, फैक्ट्री वाले आपको फैक्ट्री में बुला लेते हैं, वहाँ पे उनकी टीम होती है, वो बड़ी बड़ी बातें करते हैं, वो आपको इस बिजनेस को करने के लिए कन्वेंस कर देते हैं। अब दोस्तों वहाँ पर वो मशीन दिखाते हैं आपको सबसे सस्ती वाली, उसकी कमियाँ आपको गिनानी स्टार्ट कर देते हैं। उसके बाद में थोड़ी महंगी, थोड़ी महंगी, थोड़ी महंगी करके वो आपको आठ से नौ लाख रुपए की मशीन फाइनल करवा देते हैं, जो कि एक घंटे के अंदर आपको बोला जाता है कि अस्सी से सॉरी एक, एक मिनट के अंदर अस्सी से नब्बे पीस बनाएगी। अब आप सोचोगे कि यार एक मिनट के अंदर अस्सी से नब्बे कप बनते हैं, ये तो बहुत बड़ा प्रोडक्शन हो गया, हम ये नौ लाख वाली मशीन फाइनल कर देते हैं। अब दोस्तों आपने नौ लाख रुपए की मशीन ले ली, उन्होंने कुछ नहीं बताया, थोड़ा एडवांस ले लिया आपसे, आपको बोला कि मशीन आपको पाँच दिन में दस दिन में डिलीवरी दे देंगे या महीने में दे देंगे। अब जब बात आती है फाइनल पेमेंट की, तो वो लोग आपसे बोलते हैं सर नौ लाख की मशीन है प्लस अठारह परसेंट जी एस टी है। अब आप यहाँ पर फंस गए, आपको दो कम से कम पौने दो लाख रुपए, डेढ़ से पौने दो लाख रुपए की जीएसटी लग गई, मशीन गई आपकी ग्यारह लाख के आसपास। अब वहाँ पे लगता है आपको ट्रांसपोर्ट का खर्चा, क्योंकि मशीन काफ़ी हैवी होता है, ये दो हज़ार किलो के आसपास का मशीन होता है। अब आप क्या करोगे, पेमेंट तो आपने एडवांस में दे रखा है, आप मना तो कर नहीं सकते। अब आप उस मशीन को मंगवा लोगे, वो मशीन आपके घर तक पहुंची, बारह लाख रुपए आपके लग गए। अब आप उसको क्रेन से उतरवाओगे, जहां पर भी आपने जो रेंट पर आपने जो किराया पे जो आपने जगह ली है उस जगह आप लेके जाओगे, मशीन आपने रख ली। अब बारी आती है रॉ मटेरियल की। अब भैया मशीन वालों ने तो अपना काम कर दिया, उन्होंने अपनी दिहाड़ी फर्स्ट क्लास आपसे बना ली। अब बारी आती है रॉ मटेरियल वाली की। अब रॉ मटेरियल वाला आपसे कमाई करेगा। अब आपने रॉ मटेरियल ले लिया, रॉ मटेरियल आप पाँच दस हज़ार रुपये का तो ले नहीं सकते, इतनी बड़ी मशीन लगा रहे हो, पाँच दस हज़ार रुपये का रॉ मटेरियल तो वो एक दिन में ही बना देगी। अब आप उसका कैलकुलेशन करके आप सोचोगे यार कम से कम एक लाख रुपए का रॉ मटेरियल तो मंगवाएं। अब आपने एक लाख रुपए का रॉ मटेरियल मंगवा लिया, आप तक पहुंच भी गया। अब वो आप क्या करोगे, आपको लेबर चाहिए। अब ये मशीन क्या है, एक घंटे के अंदर तकरीबन 2500 कप बनाती है। जो मशीन आपको एक मिनट के अंदर 70 से 80 कप बोल के दी गई थी, वो मशीन एक घंटे के अंदर 2500 कप बनाती है। अब आप सोचोगे कि यार मशीन को कम से कम एक दिन में 10 घंटे तो चलाएं, 10 घंटे के 25,000 कप उसने बना दिए। आप सोचोगे कि यार इसको डबल शिफ्टिंग में चलाएं तो ज़्यादा प्रॉफिट होगा, एक मशीन दो मशीन की जगह काम करेगी। अब डबल शिफ्टिंग के अंदर आपने 50,000 कप एक दिन में बना लिए। जब आप उस मशीन को डबल शिफ्टिंग के अंदर चलाएंगे, यानी एक दिन के अंदर आप उस मशीन से 20 घंटे काम लेंगे, तो आपको लेबर भी डबल चाहिए। अब आप कम से कम कम से कम लेबर लगाओगे, पूरी ट्रेनिंग वाले बंदे अगर उसके अंदर आप लगाओगे तो आपको कम से कम कम से कम कितना भी कर लो, अगर आप साथ में लगोगे ना तो दो आदमी आपको लगाने पड़ेंगे। डबल शिफ्टिंग के हो गए चार आदमी, चार लेबर लग गई आपके 20 घंटे में। 20 घंटे में आपने प्रोडक्शन किया 50,000 कप का और आपकी लेबर लग गई चार। अब आप भी उसके साथ में लगे हुए हो तो यहाँ पर एक बंदा आपका दिन में उनके साथ रहेगा और एक बंदा आपका नाइट में उनके साथ रहेगा डबल शिफ्टिंग में। तो यहाँ पर आप तीन आदमियों की और तीन आदमियों की छः, टोटल छः आदमियों की आप यहाँ पर आपको दिहाड़ी देनी पड़ेगी। जो 500 स्क्वायर फुट का आपने जो रेंट पे ले रखा है उसका आप रेंट जोड़ लीजिए। दोस्तों यहाँ पर सबसे बड़ा खेला होता है, कंपनी आपको बताती है कि आपको यहाँ पर एक कप के अंदर आठ रुपये आठ पैसे से दस पैसे का मार्जिन आएगा। यहाँ पर आपको इतना भयंकर कंपटीशन है मार्केट के अंदर, जब आप ये माल मार्केट के अंदर लेके जाओगे तो वहां पर आपको पता चलेगा इसको बेचना कितना टफ है। आपने एक दिन के अंदर पचास हजार कप बना लिए भैया। अब ये आप कहीं गांव पे, गांव में या फिर कोई छोटे दुकानदार को तो बेच नहीं सकते, ना ही इसको आप ऑनलाइन बेच सकते। आप जाओगे बाजार में, बाजार में आपको मुश्किल से दो या तीन दुकानदार ऐसे मिलेंगे जो आपसे बड़ी मात्रा के अंदर माल ले लेंगे। अब आप तीन चार सिटियों में जाओगे, इस प्रकार के दस दुकानदार सेट करने में आपको महीनों लग जाएंगे। उनके बहुत नखरे होते हैं, हमारे इस रेट में आ रहा है, हमारे उस रेट में आ रहा है, हमें ये मिल रहा है, हमें वो मिल रहा है, फलाना जी हमें एक महीने की क्रेडिट देता है, वो एक महीने तक पेमेंट नहीं लेता, आप तो एंड टू एंड मांग रहे हो, आप पंद्रह दिन मांग रहे हो। अब इसके बाद में यहाँ पर हमें कंपनी बताती है कि आपको आठ से दस पैसे का एक कप पे मार्जिन है।
चलो मान लिया आठ पैसे का एक कप पे मार्जिन है। अभी आप कैलकुलेट कीजिए पचास हज़ार पीस इंटू आठ पैसा, यानी आप अपना मार्जिन कैलकुलेट कीजिए पचास हज़ार पीस इंटू आठ पैसा। हालांकि आठ पैसा मार्जिन है नहीं, लेकिन फिर भी अपने मान के चलते हैं कि आठ पैसा अगर कंपनी बोल रही है तो अपने आठ पैसा ही लेकर चलते हैं। तो यहाँ पर टोटल आपका मार्जिन होता है बीस घंटे का चार हज़ार रुपये। दोस्तों एक मशीन महीने डेली के चार हज़ार रुपये आपको कमा के दे रही है, महीने का एक लाख बीस हज़ार रुपये हो गया। अब बोलोगे कि सर अभी तो आप कह रहे थे कि इसमें कमाई नहीं है और अभी आप बोल रहे हो कि महीने की एक लाख बीस हज़ार रुपये कमाई है। दोस्तों अभी हमने टोटल जो माल बनाया है उसका टोटल प्रॉफिट निकाला है, फाइनल प्रॉफिट अभी तक नहीं निकाला है। अब चार हज़ार रुपये डेली की कमाई होगी दोस्तों। हम बड़े खुश हुए कि भाई चार हज़ार रुपये ने मशीन ने हमें चार हज़ार रुपये बचा के दे दिए, ऐसे तो हम दस महीनों में मशीन के पैसे पूरे कर लेंगे। अब यहाँ पे आप स्टार्ट करते हो लेबर की जो कॉस्ट है वो आप कैलकुलेट कीजिए। चार लेबर आपने लगाई, पाँच सौ रुपये से कम बंदा नहीं मिलता जो ये मशीन को ऑपरेट कर सकता है, जो इस मशीन पे काम कर सकता है, क्योंकि इस पे कंटिन्यू काम करना पड़ेगा। अगर आप बीच-बीच में ब्रेक लेंगे, वो लेबर ब्रेक लेगी, कभी खाना खाएगी, कभी चाय पिएगी, कभी पानी पिएगी, कभी बाथरूम जाएगी, कभी वॉशरूम जाएगी, तो आपकी मशीन का जो टाइमिंग है वो दस घंटे से आठ घंटे हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको लेबर भी वो चाहिए जो पाँच सौ छः सौ रुपये वाली लेबर काम करती हो। हम कम से कम मान के चलते हैं पाँच सौ रुपये में आपको एक लेबर मिल गई। अब बीस घंटे के अंदर चार लेबर लगी, दो हज़ार रुपये लेबर के गए, पीछे बचा दो हज़ार रुपये मार्जिन। दो हज़ार मार्जिन के अंदर आपके दो आदमी लगे लेबर के साथ में, एक नाइट ड्यूटी में और एक डे ड्यूटी में, दो शिफ्टिंग में। पाँच सौ पाँच सौ रुपये उनके कर लो, भी बेरोजगार बैठे हैं अभी पाँच सौ में कर लेते हैं, हज़ार रुपये आपको बच गए। अब यहाँ पर दोस्तों आपकी बारी आती है पैकिंग की। आपको कार्टून के अंदर, बॉक्स के अंदर इनको पैक करना पड़ेगा। उससे पहले आपको पोली के अंदर उनको पैक करना पड़ेगा। पचास पीस का, पच्चीस पीस का, तीस पीस का, जो भी आप बंडल उसका बनाओगे उसके बाहर एक पोली आपको लगानी पड़ेगी। अब यहाँ तक आपने करते करते हज़ार रुपये से कम ही यहाँ आपने डेली की कमाई हो गई। यानी कार्टून की पैकेजिंग और पोली की पैकेजिंग करके आप मान के चलो आपकी जो कमाई है डेली की वो आठ सौ रुपये बच गई, दो सौ रुपये आपके और खर्च हो गए उस पर। अब उसके बाद में दोस्तों आपने माल तो बना लिया, अब उस माल को बेचने जाओगे तो आप उसको किसी कार में डाल के तो ले नहीं जा सकते या किसी ऑटो में डाल के नहीं ले जा सकते, क्योंकि उसके तो बहुत बड़े बड़े कार्टून हो जाएंगे, पाँच हज़ार पीस तो बहुत ज़्यादा हो गए। अब आप दस दिन में भी ये अगर वहाँ से अपनी जगह से फैक्ट्री से अगर बाज़ार के लिए एक गाड़ी निकालते हैं, अगर दस दिन में भी एक गाड़ी आप निकालते हैं, अगर आप आपकी सिटी थोड़ी सी दूर है बीस किलोमीटर मान के चलो, तीस किलोमीटर मान के चलो, तो आपको पंद्रह सौ दो हज़ार रुपये वो गाड़ी वाला हफ्ते के ले लेगा। अब यहाँ पर दो सौ रुपये डेली के गाड़ी वाले के हो गए। अब पीछे कितने बचे? छः सौ रुपये। अब भैया पीछे बचे छः सौ रुपये। छः सौ रुपये के अंदर आपकी मशीन की मेंटेनेंस, आपका लाइट का खर्चा, पानी का खर्चा, चाय का खर्चा और वगैरह वगैरह वगैरह, मान के चलो खर्चे ही खर्चे हैं। इस फैक्ट्री का नाम लेना बहुत आसान है, काम करना इतना टफ है कि आप दो तीन महीने बाद उस मशीन को आधे पौने रेट में ही बेचने को तैयार हो जाएंगे। प्रॉफिट किसको हुआ? जिसने मशीन बनाई उसको हुआ, जिसने आपको रॉ मटेरियल दिया उसने कमा लिया, लेकिन आपका स्टॉक रुक गया, आपकी पेमेंट मार्केट में रुक गई, आपने कमाया कुछ नहीं। भैया अगर इस पे मैं ओरिजिनल बात बताऊं ना आपको, तो आपका जो लेबर और सभी चीज़ों को छोड़ के जो ऊपर के खर्चे हैं ना, मशीन के ऊपर के खर्चे, वो नहीं निकलने वाले, वो भी नहीं निकलेंगे। लेबर को पैसे आपको घर से देने पड़ेंगे। इतनी कमाई नहीं है, इतनी कमाई होती ना तो इस मशीन को मिडिल क्लास व्यक्ति नहीं लगाता, इस मशीन को जो हमसे ऊपर क्लास के व्यक्ति है ना वो लगाते। आपने देखा होगा कि जो पैसे वाला व्यक्ति है वो इस मशीन को कभी नहीं लगाता। इस मशीन को कौन लगाता है? अपने जैसे जो मिडिल क्लास के लोग हैं, जिन्होंने चार पाँच साल में थोड़ी बहुत सेविंग की है, थोड़े बहुत पैसे उधार पे पकड़ लिए या सरकार से लोन ले लिया या किसी और चीज़ का लोन ले लिया, और वो जाके हम दे आते हैं उस मशीन वाले को, और मशीन वाले मज़ा करता है और अपने फंस के बैठे रहते हैं। दोस्तों paper cup और पेपर प्लेट का बिजनेस ज़िंदगी में कभी भी मत कर लेना। अगर आपको करना ही है, अगर आपको खुजली है पैसे कमाने की, आप पहले पाँच हज़ार दस हज़ार रुपये अपनी पॉकेट से खर्च कीजिए, घर से निकल जाइए, पंद्रह से बीस दिन के लिए घर से निकल जाइए, अपने आसपास जगह ढूंढिए जिसने लगा रखी है मशीन, फैक्ट्री में जाइए, रॉ मटेरियल वाले के पास जाइए, दुकानदार के पास जाइए, होलसेलर के पास जाइए, थोड़ा दिमाग लगाइए, थोड़ा मैनेजमेंट कीजिए बिजनेस को, और फिर सोचिए कि इसमें प्रॉफिट है कहाँ, प्रॉफिट है किसको। भैया जो ये यूट्यूब पे वीडियो बना रहे हैं ना, ये सारे वीडियो सही नहीं होते। लोग प्रमोशन के चक्कर में पैसे देके वीडियो बनवाते हैं, मशीनें बिक जाती है, फंसता कौन है? हमारे जैसे लोग। मैं ये वीडियो क्यों बना रहा हूँ?
मैं भी तो आपको बता सकता था, मैं भी किसी से पैसे लेके ये वीडियो बना सकता था। भैया मेरा बिजनेस आइडिया का चैनल है, मैं रियल में बिजनेस आइडिया देता हूँ, महंगे आइडिया कभी नहीं देता। आप हज़ार दो हज़ार रुपये से स्टार्ट करके देखो, ऐसे ही बिजनेस आइडिया देता हूँ। हमारे पास भी ऑफर आते हैं, लोगों के फ़ोन आते हैं कि सर हमारी फैक्ट्री का वीडियो बनाइए आप। जब हम वीडियो बनाने जाते हैं तब वो कुछ और दिखाते हैं, लेकिन जब आप लोग वहाँ पर जाओगे ना, जो चीज़ें हमने दिखाई है वो आपको वहाँ पर नहीं मिलेगी। क्वालिटी में फ़र्क आएगा, रेट में फ़र्क आएगा, सब चीज़ में फ़र्क आएगा। यहाँ पर सबसे बड़ा खेल है वो यूट्यूब पे ही चल रहा है आज के टाइम में। यूट्यूबर को दो पैसे दे दिए, आज मेरे को किसी ने पचास हज़ार रुपये दे दिए तो मैं उस फैक्ट्री के दस वीडियो डाल दूंगा। इसकी मशीन ये पेपर प्लेट की है और ये paper cup की है, ये अगरबत्ती की है, ये फलां है, ये दिखड़ा है, ये चप्पल की है। अब आप मान के चलो कि मेरे वीडियो पे जितने भी व्यूज़ आए उसमें से अगर दस परसेंट लोगों ने वहाँ पर कॉल की और दस परसेंट लोगों में से एक परसेंट ने भी अगर वहाँ से मशीन परचेज कर ली तो उनके तो बल्ले बल्ले है भाई, उन्होंने तो बहुत पैसे कमा लिए। अब उनकी मशीन भैया सीधे तो बिकती नहीं, बिना वीडियो के उनकी मशीन नहीं बिकती। अगर वो खुद वीडियो बनाते हैं तो हम लोग ये कहेंगे कि यार खुद की मशीन है, खुद वीडियो बना रहा है, ये तो इसका झोल झाल है भाई। अब वो क्या करता है कि हम जैसे यूट्यूबर को पकड़ता है और हमसे वीडियो बनाता है और आप लोग हम पे विश्वास करते हो और हम वीडियो के अंदर जो बक दिया आपको, आप उस चीज़ पे आंखें बंद करके वो चीज़ें ले लेते हो। आपको ऐसा कभी नहीं करना दोस्तों। इस प्रकार के जो बिजनेस होते हैं जो बहुत ही आसानी से स्टार्ट हो जाते हैं, पाँच दस लाख रुपए लगाकर अगर आप बिजनेस स्टार्ट कर लेते हैं, एक बनाया बना बनाया सेटअप, बना बनाया फॉर्मूला, बना बनाया रॉ मटेरियल आप लेते हैं, उसमें कभी आपको प्रॉफिट नहीं मिलेगा। प्रॉफिट आपको उसी बिजनेस के अंदर मिलेगा जिसके अंदर आपको खुद को पहले से बहुत ज़्यादा नॉलेज है, आपका खुद का उसके अंदर फॉर्मुलेशन लगा है, आपका फॉर्मुलेशन किसी दूसरे के पास नहीं है, तो ये आप उसके अंदर प्रॉफिट कमा सकते हो, वरना नहीं कमा सकते भैया। अब आप यहाँ तक समझ गए होंगे कि मैं आपको इस वीडियो के अंदर क्या समझाना चाहता था और क्या समझे हैं। दोस्तों मेरा वीडियो बनाने का इतना ही मकसद था कि आप पाँच दस लाख रुपए कहीं फंसा के मत बैठ जाना, आप पहले अच्छे से मार्केट में ट्राई करें, फिर ये बिजनेस डालें।